मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में रेसिडेंसी कोठी में काम करने वाले निजी कंपनी के कर्मचारियों द्वारा पीएफ और अन्य राशि को लेकर प्रदर्शन किया। कर्मचारियों ने पीएफ की राशि हड़पने का लगाया आरोप। 2016 से कंपनी ने अभी तक नहीं किया पीएफ राशि का भुगतान, जिसको लेकर कर्मचारियों ने कंपनी के मालिक पर कार्रवाई की मांग की है।
बता दें कि रेसिडेंसी कोठी पर रतन एपोरियम नामक निजी कंपनी के कर्मचारियों द्वारा देखभाल की जाती है। कोठी पर आने वाले सभी राजनीतिक पार्टी के नेताओं की खान पान यही कर्मचारियों द्वारा किया जाता है। निजी कंपनी के अधीन काम करने वाले सभी कर्मचारियों द्वारा कंपनी के खिलाफ पीएफ की राशि हड़पने का आरोप लगाते हुए कर्मचारियों ने एक साथ लामबंद होकर प्रदर्शन कर अपना आक्रोश जाहिर किया है। कर्मचारियों का कहना है कि 2016 से कंपनी ने अभी तक कर्मचारियों को पीएफ की राशि का भुगतान नहीं किया है और रतन एपोरियम कंपनी का 28 फरवरी को ठेका भी समाप्त होने वाला है। यदि कंपनी को फिर से एक बार ठेका नहीं मिलता है तो वह कंपनी इन कर्मचारियों के पीएफ की राशि हड़प कर फरार हो सकती है। इसी को लेकर कर्मचारियों ने तुरंत पीएफ की राशि उनके खातों में ट्रांसफर किए जाने पर इन सभी कारणों के चलते कर्मचारियों ने प्रदर्शन कर अपनी मांग रखी।
कि हमारे को पीएफ और एसआई दिया जाए। हम लोग को छः महीना से विश्वास दिलाया जा रहा है कि तुम लोग को पीएफ मिल जाएगा, लेकिन छः महीना से प्रदीप गुप्ता सर और मंजू जायसवाल सर और मेरे मालिक एमडी रमनवीर सिंह अरोड़ा, ये आकर के छः महीना से तारीख पे तारीख दिए, <clears throat> लेकिन हम लोग हर तारीख का बात मान लिए। लेकिन अब इस टेंडर को लास्ट है, ये लोग ये सोच रहे हैं कि हम लोग का पैसा खा के निकल जाए, काहे कि अट्ठाईस जनवरी फरवरी लास्ट है इनका। अब टेंडर इनको मिलेगा किनको मिलेगा वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन उम्मीद कम है इनको। ये लोग आपस में बात कर रहे हैं कि इन लोग को टाइम पे टाइम तारीख पे तारीख ले रहे हैं, लेकिन कुछ उम्मीद नहीं लग रही है हमको। हम लोग को ये लग रहा है कि ये लोग पैसा लेके भागने के चक्कर में लगे हुए हैं।
कौन सी कंपनी है?
रतन एम्पोरियम,
कब से है इनके पास ठेका?
ये 2016 मार्च, हाँ हम 2016 से ही हैं।
सोलह आप सबसे कर्मचारी कितने कर्मचारी हैं?
49 के कर्मचारी हैं, अभी फ़िलहाल में 25 से 30 लोग आए हैं और अभी आ रहे हैं ड्यूटी पे।
तो अभी सैलरी वैलरी नहीं आ रही है।
सैलरी तो हड़ताल करते हैं तो सैलरी आ जाती है, लेकिन पीएफ हम लोग को छः महीने से तारीख पे दे रहे हैं, लेकिन पीएफ मिल नहीं रहा है। हाँ, मेरा नाम सरफराज है।
आपका।
Bureau report, voice of rights.